सर्दियों का मौसरम आ गया है और इस टेंप में मन करता है कि हम बहुत ही गर्मा गर्म और टेस्टी सा कुछ पिए तो आज मैं आपके लेकर आई हूँ अपना सबसे फेवरिट केसर या बदाम दूद बनाने की बहुत ही अमेजिंग रेसिपी जो आपको ताकत भी देगा और अब हम लेंगे बदाम तो लगबग एक चोथाई का बदाम हम लेंगे इसमें भी डालेंगे गरम पानी और इसको भी हम एक घंटे के लिए रख देंगे सोग करके एक घंटे के बार बदाम का जो छिलका है वो बहुत ही असानी से निकल जाएगा तो बदाम को हम अच्छे स करेंगे तो सारे बजमिके से चीर लेंगे और इसके अच्छा सा पेस्ट शैयर कर लें गे तो इसको हम अच्छे से पीत लीगे में और यह देखे nuo पीषने के बाद यह कुछ की तरीके से ठीक सा लगेगा अब हम गरम करेंगे लगबग आधा लिटर दूद और दूद को हम अच्छे से गाड़ा हो जाने देंगे तो दूद अल्मूस्ट गाड़ा हो चुका है काफी जादा तो इस वक्त हम इस पर डाल देंगे अपना बनाया हुआ बदाम और मिल्क का पेस्ट और इसके साथ हम इसमें आड़ कर देंगे जो केसर का दूद हमने सूप करके रखा था इसमें भी अच्छा कलर आचुका है इसके साथ हम इसमें आड़ कर देंगे मिठास के लिए मिश्री आप यहापे मिश्री के जगा पे चीनी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं और इन सब को अच्छे से हम मिला कर एक बर कुक कर लेंगे, इसमें हम डालेंगे अब फलेवर के लिए थोरा सा एलाईची का पाउडर है अगर एलाईची का पाउडर एडिमेड ना हो तो आप पाउडर बना सकते है घर पे और फिर उसको अड़ कर सकते हैं, और अब इस दू के लिए तो गर्मा गर्म बदाम केसरी दूद को सर्फ करें और ठंड में बहुत ही मज़ा आता है इसको पी कर आप इसको हर रोज पी सकते हैं इसमें काफी ताकत भी होता है और ये पीने में बहुत ही मज़दार लगता है उपर से आप इसको गार्णिश कर सकते हैं चौप कि किजिए और हमें कमेंट्स में बताइए क्या कोई वीजियो कैसे लगा मिलती हूँ एक और नए रेसिपी के साथ तब तक के लिए टेक केर और बाइड बाइड बाइड